तो दोस्तो नमस्कार मैं आपका दोस्त रहू स्वागत करता हूँ अपने यूटूब चैनल टैकर भारत तो दोस्तो आज जो ये वीडियो बनाऊगा आज इस वीडियो में दो टोपिक होंगे पहला टोपिक योगा की जो 15 साल पुराने वहिकल है जैसे टू विलर फोर विलर तो उनका रेजिटेशन किस तरीके से होता है क्या प्रोसीजर है क्या डोकुमेंट है क्या फीस लगती है वो सारा मैं इस वीडियो में कवर करूँगा और दूसरा ये कि जो दिल्ली एंसीयार में जो 15 साल पुराने वहिकल है क्या वो रेजिटर्ड होंगे या नहीं होंगे तो क्योंकि दोस्तों इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें ये बताया था कि जो सुप्रीम कोर्प और इंडिया की जो गोवर्मेंट है एक गैड्लाइन्स निकाले थी कि 15 साल पुराने वहिकल का रेजिटर्टेशन हो सकता है उसमें मैंने काफी चीजें बताई हैं तो आप आई बटन में जाते हुआ उस लुडियो को देख सकते हो और इंपवर्मेशन गैडर कर सकते हो कि तो दोस्तो जैसा कि आपको पता है कि जब कोई नई गाड़ी मार्केट में आती है उसका जो रेटीर्शन होता है और 15 साल के रिए वह रेट्रेड किसी भी आठी ऑफिस में जब उसको 15 साल पुरानी हो जाती है जब 15 साल उसको पंपलीट हो जाते हैं तो उसका नया registration कराया जाता है वो बहुत ही mandatory है बहुत ही essential है जरूरी है अगर आपकी वहिकल को 15 साल हो चुके हैं तो आपको उस वहिकल का दुबारे से registration कराना जरूरी है अगर इन केस वह वहिकल का आप registration दुबारे नहीं कराते हो और वो गाड़ी कहीं भी parking में या रोड पे चलती हु कि जो enforcement police होती है जिसे पांच नंबर वाले भी कहते हैं वो पकड़ ले तो उस गाड़ी को बाउंड कर सकते हैं और उनके पास जाइज हक होता है कि उस गाड़ी को बाउंड करके वो रोड पे ना चलने दें क्योंकि वो गाड़ी इस तरीके से जो 15 साल registration पुराना हो जाता ह वो invalid vehicle हो जाता है जो रोड पे नहीं चल सकता इवन आपकी गाड़ी अगर किसी parking में भी खड़ी है और उसके बारे में किसी police वाले को जानकारी हो गई कि 15 साल पुराना vehicle है तो उसके मालिक को बलाके उसकी आसी चेक करके और ये देखा जाएगा कि वो 15 साल पुराना है तो उसको तुरंत police जब्त कर लेगी और उसको scrap में भेज देगी और scrap होने के बाद जो पैसा मिलता है वो मालिक को दे दिया जाता है ओनर को ये वो case है जब आप 15 साल पुराना vehicle हो जाता है तब भी आप उसको रोड पे रन करते हो बिना री रेजिस्टेशन किये वे अब सवाल आता है कि जब हमें 15 साल पुराना हो गया है वहिकल तो आपका रेजिस्टेशन 15 साल पुराना हो गया है तो आपको करने का किस तरीके से उसको री रेजिस्टेशन करा सकते हैं जैसे आपके पाद टू विलर है जैसे बाइक स्कूट या four wheeler है या दोनों हैं किस तरीके से होगा तो दोस्तों इसमें फोरम 25A और 23A फोरम लगता है 25A registration के लिए और 23A smart card RC के लिए जैसा कि आपको पता होगा कि पुरानी RC पहले एक paper पर आती थी लंबे paper पर तो अब smart card में आती है जैसे license का एक smart card होता है उसी तरीके से एक RC उसमें बन के आती है आप इसको करने का तरीका क्या है सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें अगर आप two wheeler का करवाते हो two wheeler का जैसे scooter हो बाइक हो तो इसकी fees अभी जो है वो करीब करीब 300 रुपे है ये vary कर सकती है state by state ल करीब करीब 600 रुपे है ये हर state में vary कर सकती है अब इसको registration कराने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा उसके लिए मैं कुछ चीजे बताता हूँ आपको क्या करना होगा सबसे पहले आपको forum के बारे में बता दिया 25A और 23A आपको भरना पड़ेगा ये दोनों तरीके से हो offline और online उसके साथ आपको कुछ documents लगाने होंगे वह documents मैं बता देता हूँ क्या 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 क्यों लगेंगे दोस्तों जो original RC होगी वह आपका valid insurance होना चाहिए गाड़ी का PUC pollution under control certificate होना चाहिए valid होना चाहिए आपकी age proof और DL address proof address proof में आप अधार card voter ID card ये लगा सकते हो और एक affidavit भी आपको बनवाना पड़ेगा और उसके साथ साथ आपको दो passport size photo दोस्तों ये procedure है offline आप किसी भी आटियो दफ्तर में जाके ये चीज़ें आप जमा करके आप अपनी गाड़ी का re-registration करा सकते हो अब दूसरी बात आती है अगर आप री-registration कराने में लेट हो गए मालो ओर एक्जामपल समझ लेते हैं जैसे आज डेट है छे जुलाई 2020 मालो आपका छे जुलाई 2020 को आपकी आर्सी expired होती है तो आपके पास दो महिने grace period होता है दो महिने grace अंत्राल में अपनी गाड़ी की आर्सी को renewal करा लो अगर आप दो महिने के अंत्राल में आर्सी रिनुवल नहीं कराते हो तो उसका आपको fine लगेगा जैसे भाइक के लिए आपको जो penalty लगेगी वो कम से कम आपकी मतलम monthly के हिसाब से लगेगी जैसे 300 रुपे मन्तली अगर आपने दो महिने तीन महिने अगर आपने डिले किया तो आप उसे multiply कर लीजिए जैसे 300 रुपीज आपकी monthly penalty लगती है तो अगर आपने 6 मेने निकराए तो अगर आपके तीन या चार महिने grace period से उपर जाते हैं तो वह 500 रुपे पर मन्त के साफ़ से आपको penalty देनी पड़ सकती है तो यह प्रोसीजर वह वहा कि जब आपको 15 साल वहिकल पूरे हो गए है वहिकल को और उसको re-registration कराना है तो अगर उसमें डिले करते हो तो इस तरीके से आपको penalty देनी कर सकती है अगर आप online कराना चाहते हो तो website है परिवहन.gov.in इस पे आप जाओगे दो पोटल खुलेंगे एक होगा सारती एक होगा वहन तो वहन पोटल पे जाके आप उसको फिलप कर सकते हो जो फोरम मैंने बताया और उस तरीके से आप online भी re-registration गाड़ी का करा सकते हो अब दोस्तों सवाल यह आता है कि जो 15 साल हो चुके हैं गाड़ी में दिल्ली और NCR की गाड़ी में क्या वो भी re-register होंगी यह बहुत लोग में से यह सवाल गुशते हैं तो दोस्तों मैं यह बता देता हूँ 15 साल के भाद जब गाड़ी का रे-registration दुबारा होता है वो 5 साल के लिए extend होता है हर स्टेट अपने अपने according वो extension वेहिकल को दे देता है अब उसमें क्या होगा जो दिल्ली NCR में वेहिकल है दिल्ली NCR में जो वेहिकल है केवल केवल उनके लिए Supreme Court की गायड़ीस है अगर आपका वेहिकल पेट्रोल में है यह C engineering में है कार की मैं बता रहा हूँ पेट्रोल या सी एंजी में हैं तो वह वहिकल आपका 15 साल के लिए वैलिड माना जाएगा इस दिल्ली और एंसे आर के जोन में अगर आपका वहिकल डीजल है डीजल वर्जन है तो डीजल वर्जन 10 साल के लिए ही वैलिड होगा इससे अगर उपर जाता है तो वह इनवैलिड वहिकल माना जाएगा रोड के उपर वेसक से उसकी 20 साल की आर्सी क्यों नहीं माना जाएगा क्योंकि सुप्रीम कोट की साफ साफ गर्डेंस हैं कि कोई भी वहिकल चो पेट्रोल सी एंजी में है वो 15 साल और डीजल में है वो 10 सा से पुराना नहीं चल सकता है क्योंकि ये पलूशन को देखते हुए कि दिल्ली में बहुत बढ़ रहा है तो इसको मद्दे नजर रखते हुए इंडियन गोवर्मेंट ने और सुप्रीम कोट ने ये ओडर पास कर रखा है कि इतना पुराना वहिकल नहीं चल सकता है तो दो दिल्ली के जो एरियास हैं जैसे फरीदाबाद हो गया नोड़ा हो गया गाजयबाद हो गया खुरगामा हो गया कोई भी जो एंडियन दिल्ली का होता है उसके अंदर 15 साल का वहिकल अगर पुराना है तो वह री रेजिस्टर नहीं होगा किसी भी कीमत पे वहां को तो दोस्तों आपके सारे सवाल की कोशिस कीए है कि मैंने इसमें जवाब देनी की किस वीडियो के मंद्य नजर बहुत से कोशन्स में इसे पूछे गए थे लास्ट वीडियो में 15 साल पुराने वेहिकल अब चल सकते हैं रोड़ पे कुछ ऐसे मैंने वीडियो बनाई थी वह बेसिकली आउटसेडर के लिए थी जिनको दिक्कत होती है 15 साल पुराने वेहिकल कैसे रिश्टर होंगे तो वो चीजे मैंने इसके अंदर बताने की कोशिस किया अगर उसके बाद भी कुछ सवाल रह जाते हैं तो आप में इसे पूछ सकते हो उसके रिगारिंग मैं आपक को इनफोर्मेशन अच्छी लगेगी और यह वैल्यूबल कंटेंट है जिन दोस्तों को अपने 15 साल के में थोड़ा सा अंतर लगता है कि कैसे होगा कैसे तो उनको यह हैल्फ कर सकती है तो दोस्तों इस वीडियो में फिर मिलते हैं दूसरी वीडियो में नहीं जानकारी के स